अगर आप लोगों का केक हमेशा वेट में ज़्यादा रहता है तो आप लोग मेरे वीडियो पे हमेशा बने रहें। मैं आप लोगों को परफेक्ट मेजरिंग के साथ बताऊँगी और ये मेरा truffle cake है, मैं फ़र्स्ट टाइम बनाई हूँ और आप लोग देख सकते हैं पूरा हाफ़ के जी का ही तैयार हुआ है। हाय फ्रेंड, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। और ये पाइपिंग बैग में जो आप लोग देखे हैं, उसमें जो ट्रफल बनाई हूँ चॉकलेट का गनाश भी आप बोल सकते हैं, उसको मैं फ्रिज में रख दी हूँ कि अच्छे से वो सेट हो जाए, तभी तो हम फ्लावर्स दे पाएंगे। ये जो बेस देख रहे हैं कल का बना हुआ है मेरा। कल मैं स्पॉन्ज की डिटेल्स वीडियो अपने चैनल पर अपलोड करी हूँ। अगर आप लोगों का स्पॉन्ज अच्छा नहीं बनता है तो आप लोग ज़रूर एक बार उसको देखें। और जो इसके लिए मैं ट्रफल बनाई हूँ, 200 ग्राम dark compound ली हूँ और उसमें 100 ग्राम मैं whipping cream डालकर उसको melt करी हूँ। और उसके बाद है ना उसको मैं फ्रीजर में रख दी थी थोड़ा सेट होने के लिए। और उसके बाद है ना पाइपिंग बैग से मैं कर रही हूँ, क्योंकि इससे क्या रहेगा ना अच्छा रहेगा। आप लोग भी है ना पाइपिंग बैग ही यूज़ करें। अगर आप लोगों को पाइपिंग बैग यूज़ नहीं करना है तो आप लोग है ना थोड़ा सा इससे melt रहे तभी आप लोग निकाल लें, थोड़ा ही सेट हो जैसे ही ले लें। और इसको है ना मैं पूरा जब क्रम कोट कर दी हूँ तो फ्रीजर में डाल दी हूँ इसको पंद्रह मिनट के लिए सेट होने के लिए। आप लोग भी ज़रूर डालें, चाहे फ्रिज में डालें चाहे फ्रीजर में, कोई दिक्कत नहीं है। और ये जो टॉप पर आप देख रहे हैं ना, इसको मैं थोड़ा सा melt करके लेकर आई थी। मैं बोली है ना इसको क्रम कोट के जैसा कर दूँ, फिर उसके बाद है ना मैं इसको अच्छे से सेट करूँगी। तो ये करने के बाद मैं इसको फ्रिज में डाली हूँ। जो ट्रफल बनाई हूँ ना उसको भी फ्रिज में डालकर सेट करी हूँ। गनाश के जैसा ही है, लेकिन क्या रहता है कि इसको फ्रिज में ना सेट करने के बाद बनाते हैं, क्योंकि इसके अंदर क्रीम नहीं रहता है। तो जब आप सेट नहीं करेंगे ना तो ये ना ऐसा बहेगा, अच्छे से होगा नहीं। तो आपको ना लेयरिंग करने के लिए उसको सेट करना ज़रूरी है। लेकिन यहाँ पर तो मैं melt करके ही लाई थी क्योंकि अच्छे से क्रम कोट हो गया है। अगर आपको नहीं करना है तो कोई दिक्कत नहीं, आप डायरेक्ट पाइपिंग बैग से भी कर सकते हैं। लेकिन है ना मुझे ये स्टेप ज़्यादा अच्छा लगा तो इसके लिए मैं कर ली हूँ। और मैं जैसा बनाई हूँ वैसा आपको बता रही हूँ। और है ना इसको मैं रखने के बाद है ना ये मेरा जो देख रहे हैं अभी भी उतना रनिंग ही है, उतना ज़्यादा थिक नहीं हुआ है। मैं अपना केक फ्रीजर में रखी थी, मैं बोली उसके ऊपर जब मेरा ये गनाश जाएगा ना तो वो वैसे ही थिक हो जाएगा। इसके लिए है ना मैं इसको थोड़ा सा ही रख के निकाल ली थी। और आप लोग भी ना जब इसका फाइनल आइसिंग करें ना तो बहुत ज़्यादा थिक मत रखें, क्योंकि है ना हमारा केक ठंडा रहता है, वो वैसे ही थिक हो जाता है। और जब आप फर्स्ट टाइम बनाएंगे तो आपको थोड़ी सी प्रॉब्लम होगी, क्योंकि आपको समझ में नहीं आएगा, जैसे मुझे नहीं आ रहा था। जब मैं इसकी आइसिंग कर रही थी तो यहाँ पर ही अच्छे से फिनिशिंग हो गई थी, लेकिन मुझे लगा थोड़ा और यहाँ पर ठीक कर दूँ, वहाँ पर ठीक कर दूँ, उस चक्कर में है ना ये पूरा जम गया। जैसे कि आप लोग देख रहे हैं अच्छा है टॉप, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है, साइड में थोड़ा करके ठीक कर दूँ, लेकिन नहीं, मुझे लगा ना कि थोड़ा एकदम अच्छे से सही कर दूँ, वहीं करते करते ना ये ठीक हो गया। और जो एकदम अच्छा था ना इसको ठीक करने के चक्कर में उल्टा बिगड़ गया। तो आप लोग ऐसी गलती मेरी तरह बिल्कुल भी मत करना, जहां आपको लगे कि हाँ ये ठीक हो गया वहीं रोक देना। और बीच में मैं थोड़ा सा वीडियो स्किप कर दी हूँ क्योंकि सेम प्रोसीजर कर रही हूँ, बस उसको ठीक करने में ही लगी हुई हूँ। तो काफ़ी लंबी हो जाएगी, आप लोग बोर हो जाएंगे, तो क्या मतलब दिखाऊँ वो चीज़, इसके लिए मैं स्किप कर दी हूँ।
और इसको बस यही कर रही हूँ, फिनिशिंग ही दे रही हूँ और फिनिशिंग ही नहीं हो रहा है। उल्टा मेरा मुझे लगा ना पहले ही फिनिशिंग अच्छा था, लेकिन जब मैं कर कर के परेशान हो गई, नहीं हो रहा था, फिर गर्म करके पानी लाई हूँ, ये देखिए। और इसको ना स्क्रेपर उसमें डिप कर रही हूँ और उसके बाद इसकी फिनिशिंग दे रही हूँ। हो गया है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन पहले ही हो जाता। इतना सारा करने की मुझे ज़रूरत ही नहीं थी, लेकिन मैं फ़र्स्ट टाइम बना रही थी, मुझे उतना आइडिया नहीं था। तो आप लोग ऐसी गलती बिल्कुल भी मत करना और जहाँ फिनिशिंग आपका हो जाए, थोड़ी बहुत मिस्टेक रहेगी ना तो कोई दिक्कत नहीं, इग्नोर कर देना। और ये है ना टर्फल जो है, फ्रिज में से मैं निकाली हूँ, थोड़ा पहले ही निकाली हूँ क्योंकि ये अच्छा खासा जम जाता है। यहाँ पे ना मैं वीडियो ऑन ही करना भूल गई और ये सिंपल सा ही बॉर्डर दी हूँ। अगर आप लोग केक बनाते हैं तो जानते ही होंगे, लेकिन मैं फिर भी थोड़ा सा आगे बॉर्डर बना दी हूँ। और मेरे पास टर्फल ही नहीं बचा था, नहीं तो मैं पूरा ही राउंड दे देती। और इतना बनाने के बाद है ना, इसको मिटा दी हूँ, वो वीडियो में नहीं रिकॉर्ड करी हूँ मिटाते हुए, क्योंकि उतना अच्छा ही नहीं लग रहा था लुक, लेकिन आप लोगों को दिखाने के हिसाब से मैं बना दी हूँ। और ये टर्फल जब आप फ्रीजर में से निकालेंगे ना तो काफ़ी थिक रहेगा। तो अगर ज़्यादा थिक है तो अगर आपके पास ओवन है तो आप उसमें ऐसे निकालो नि, डालो निकालो, बस इतना ही गर्म करना है क्योंकि ये थोड़ा सा मेल्ट हो जाए। अगर आपके पास ओवन नहीं है तो थोड़ा गर्म पानी में डिप कर लेना, बहुत ज़्यादा नहीं, बस समझ लो इसे गर्म पानी में डाले और निकाल लिए, बस उतना ही करना है। और उसके बाद रब करके है ना आप इस पर काम करेंगे, नहीं तो बहुत ज़्यादा थिक रहेगा ना तो आपका पाइपिंग बैग ही फट जाएगा। और फिर ऊपर मैं स्प्रिंकल कर दी हूँ और उसके बाद है ना ये बॉर्डर मिटा दी हूँ नीचे वाला। हाँ, इसमें है ना मैं 100 ग्राम premix यूज़ करी थी और 200 gram dark compound, 100 gram whipping cream और ये मेरा हाफ के जी का केक रेडी है। अगर आप लोगों को मेरा ये केक पसंद आएगा तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना और एक कमेंट तो कर ही देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.